आज हम शुरू करते हैं worksheet नंबर 15। तो पहले आप इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे, डेट डाल देंगे, क्लास डाल देंगे, सब्जेक्ट, अपना नाम, अपने टीचर का नाम आप लोग लिख लेंगे। आज हम लोग क्या पढ़ेंगे, नेचुरल इंडिकेटर अराउंड अस, यानी कि वो चीज़ें इंडिकेटर किसे कहा जाता है, सूचक, यानी जो हमें किसी चीज़ को इंडिकेट करे, आज हम लोग उसके बारे में पढ़ेंगे। लेकिन क्योंकि हम साइंस पढ़ रहे हैं तो इंडिकेटर तो कुछ भी हो सकता है ना, लेकिन साइंस की लैंग्वेज में इंडिकेटर का मतलब होता है कि जो चीज़ आपको ये बताए कोई केमिकल या कोई भी चीज़, उसकी प्रॉपर्टी क्या है, वो एसिडिक है या बेस है, हम्म, उसको हम लोग इंडिकेटर कहते हैं। ठीक है, अभी हम लोग पढ़ेंगे आगे तो हमें पता चलेगा कि यहाँ natural indicator around us, around us का मतलब होता है हमारे इर्द गिर्द नेचुरली जो इंडिकेटर मौजूद हैं, आज हम उनके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इंडिकेटर्स किसे कहा जाता है। तो लिखा है special type of substance which are use to test whether a substance is acidic और बेस आर कॉल्ड इंडिकेटर्स। यानी कि कोई भी ऐसी चीज़, एक ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, अलग तरह की चीज़ होती है जिससे हम ये पता करते हैं उसका इस्तेमाल करके कि कोई भी चीज़ एसिडिक है या बेस है, ठीक, और वो हमें बता देता है कि ये एसिडिक है या ये चीज़ बेस है, उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, इंडिकेटर कहते हैं। ठीक है, नेचुरल इंडिकेटर। अब नेचुरल इंडिकेटर क्या है, तो लिखा natural naturally occur substance which are used as a indicator are called natural indicators. यानी वो चीज़ें जो हमें कुदरती तौर पे दी गई हैं और उसको हम इंडिकेटर के रूप में इस्तेमाल करते हैं, वो आपका नेचुरल इंडिकेटर्स कहलाते हैं। फॉर एग्जाम्पल टर्मिक यानी कि आपकी हल्दी, लिटमस, लिटमस, लिटमस यानी आपके लिटमस पेपर, उसके बाद चाइना रोज पेटल्स यानी कि गुलहड़ एक्सेट्रा, ये सारी चीज़ें जो हैं आपकी, ये आपके नेचुरल इंडिकेटर हैं। अब यहाँ लिखा है सबसे पहले लिटमस के बारे में पढ़ेंगे। ये नेचुरल डिले यानी कि एक ये सबसे प्योर, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका लिटमस पेपर जो होता है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इंडिकेटर है। It is the most commonly use natural indicator और ये सबसे ज़्यादा इस्तेमाल भी किया जाता है। इट इज़ एक्सट्रीट यानी कि आप पता है अगर आपके पास आपके स्कूल खुले हुए होते तो आपके टीचर्स आपको ये करके दिखाते और आपको बड़ा मज़ा आता है इसे करने में, बट क्या करें स्कूल बंद है तो आपको नहीं मिल पा रहा है, अदरवाइज़ आपको स्कूल से ही मिलता और आपको बल्कि असाइनमेंट भी दिया जाता कि इंडिकेटर मतलब आपका लिटमस पेपर जो है उसको आप लोग लेंगे और तरह तरह की चीज़ों पे लगा के उसे देखेंगे कि कौन सी चीज़ वाकई एसिडिक है, एसिडिक है और कौन सी चीज़ नहीं है। हम्म, ठीक है, फ्रॉम लीचन्स, ये किससे बनता है, इससे बनता है। ये लीचन दिख रहा है, ये पौधा, इस पौधे से ये बनाया जाता है। आगे क्या लिखा है देखिए, it has purple colour in distilled water. अगर हम उसे डिस्टिल्ड वाटर में रखेंगे तो ये पर्पल कलर का हो जाएगा। It is available in the form of solution as well as strip of a paper. यानी ये बोलते हैं कि ये आपको सॉल्यूशन के रूप में भी अवेलेबल होता है। भाई जाहिर सी बात है घास से निकाला जाएगा तो आपको सॉल्यूशन के रूप में ही मिलेगा, लिक्विड रूप में ही मिलेगा, बट इसकी स्ट्रिप भी बनाई जाती है। स्ट्रिप समझते हैं ना, इस तरह से जो पतली पतली होती है ना, इसको स्ट्रिप कहा जाता है।
ये साइज़ में इतना ही होता है, हद हो गई दो इंचज़ का होता है, बस दो इंच से बड़ा नहीं होता है, ठीक है। ये एक स्ट्रिप होता है, this strips are known as litmus paper. और इस स्ट्रिप को क्या कहते हैं हम लोग, लिटमस पेपर कहते हैं। Litmus paper is two types, यानी कि लिटमस पेपर जो है वो दो प्रकार के होते हैं, एक रेड लिटमस होता है, एक ब्लू लिटमस होता है। When blue litmus is added to acidic solution is turn red, यानी कि अगर आप ब्लू लिटमस पेपर लें और ब्लू लिटमस पेपर को आप अगर करके एसिडिक पर रखेंगे तो ये ऑटोमेटिकली ब्लू से रेड कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आप ब्लू लिटमस पेपर लें और ब्लू लिटमस पे बेस डालें तो ये ब्लू का ब्लू ही रहेगा, इसमें कोई भी चेंज आपको नहीं मिलेगा। सेम इसी तरह से अगर आपने मान लीजिए रेड लिटमस पेपर लिया और रेड लिटमस पेपर अगर आपने कोई एसिडिक चीज़ डाली देन उसमें कोई भी चेंज नहीं आएंगे, वो एज इट इज़ रेड रहेगा। लेकिन अगर आप उसको बेस में डालती हैं तो वो ऑटोमेटिकली रेड से ब्लू कन्वर्ट होने लगेगा, ठीक है। ये आपको मार्केट में इजीली मिल जाएंगे, तो आप साबुन पे और दही पे या फिर दूध में इस तरह से आप इसके ऊपर जाके चेक कर सकते हैं कि कौन सी चीज़ एसिडिक है और कौन सी चीज़ बेस है, ठीक है। फिर वही बात मैं आपको बता दूं, अगर एसिड को रेड पे ही करेंगे तो वो उस पर कोई चेंजेस नहीं आएंगे, जबकि अगर आप बेस को ब्लू पे करेंगे तो उसमें भी कोई चेंजेस नहीं आएंगे। अब आगे हम पढ़ते हैं क्या लिखा है, टर्मिक। टर्मिक माने क्या होता है, हल्दी। हल्दी भी क्या लिखा है, it is it's change its colour from yellow to red in basic solution. अगर कोई बेस है उसमें अगर इसको हम डालते हैं तो येलो से रेड कलर को कन्वर्ट कर लेती है, but remain yellow in acidic solution. लेकिन अगर आप इसको एसिडिक सॉल्यूशन में डालेंगे तो ये ब्लू की येलो, येलो की येलो ही रहेगी। उसके बाद लिखा है चाइना रोज़। गुल्हड़ को चाइना रोज़ कहा जाता है। China rose indicator turn acidic solution to dark pink magenta, यानी कि अगर हम लोग चाइना रोज़ को किसी एसिडिक सॉल्यूशन में डालते हैं तो वो पिंक से डार्क पिंक यानी मजेंटा कलर का हो जाता है, और अगर हम लोग उसको बेस में ही रहने देते हैं तो वो ग्रीन कलर का हो जाता है, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग इसे कर लेंगे, मैं उम्मीद करूँगी आपको समझ में आ गया है। इसके बाद यहाँ थोड़ा सा हट के टॉपिक है एसिडिक रेन के बारे में कि एसिड रेन क्या होता है। तो लिखा the rain become acidic because carbon dioxide, sulphur dioxide and nitrogen dioxide which are use which are released into the air as a pollution, ठीक है। यानी कि अब क्या होता है, ये एक, अ, जो एसिडिक रेन है वो कैसे होती है, जब बादलों के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड का मात्रा बढ़ जाती है तो वो पॉल्यूशन कर देते हैं। Dissolve it, dissolve in rain drops from carbonic acid, यानी कि अब क्या होता है, फिर वो पानी की बूंदों के अंदर मिल जाते हैं और कार्बोनिक एसिड बनाते हैं, सल्फरिक एसिड बनाते हैं या फिर नाइट्रिक एसिड बनाते हैं, ठीक है। Acidic rain can cause damage, यानी डैमेज का मतलब होता है नुकसान पहुंचाना, है ना। एसिड रेन से बहुत तरह के नुकसान होते हैं टू बिल्डिंग्स, यानी बिल्डिंगों को नुकसान पहुंचाती है। हिस्टोरिकल मोनूमेंट्स, हिस्टोरिकल मोनूमेंट्स का मतलब होता है ऐतिहासिक इमारतें, प्लांट्स एंड एनिमल्स, और इसके अलावा जानवर और पेड़ पौधों को भी ख़राब कर देते हैं ये, ठीक है। चलिए अब लिखा है क्वेश्चंस, तो आपके क्वेश्चंस में पहला क्वेश्चन है what are natural indicator, natural indicator क्या है। चलिए इसका आंसर देखते हैं कि नेचुरल इंडिकेटर क्या है।
आंसर यहाँ से लिखेंगे naturally occurring substance which are used as indicator are called a natural indicator. For example turmeric, litmus and China rose petals etcetera, यानी गुलहड़ की पत्तियाँ। हम्म, तो आप इस तरह से इसका आंसर लिख सकते हैं कि यानी वो चीज़ें जो हमें कुदरती तौर पे दी गई हैं और जो इंडिकेट करती हैं कि कौन सी चीज़ कैसी है उसको हम लोग नेचुरल इंडिकेटर कहते हैं। इसके अलावा इसमें आपकी कौन कौन सी आ जाती है, हल्दी, चाइना रोज़ है ना, ये सारी चीज़ें इसके अंतर्गत आ जाती है। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं।
आपका यहाँ सेकंड क्वेश्चन लिखा है कि China rose indicate turn basic solution to, यानी चाइना रोज जो है वो बेसिक सॉल्यूशन जो है उसको किसमें कलर में चेंज करेगा। चलिए इसका आंसर देखते हैं।
इस खाली जगह में क्या लिखेंगे, ग्रीन, ठीक है, तो सिर्फ इस खाली जगह में आपका आंसर आएगा ग्रीन। चलिए आगे बढ़ते हैं।
दूसरा क्वेश्चन लिखा है turmeric change its colour from in the base solution, ठीक है, आप टर्मिक यानी कि जो आपकी हल्दी है वो बेस सॉल्यूशन में अपना कलर किस तरह का कर लेती है। चलिए इसका आंसर देखते हैं।
आप इसका आंसर लिखेंगे येलो टू रेड, यानी कि वो पीले रंग से लाल रंग में जब तब्दील हो जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं।
थर्ड क्वेश्चन लिखा है what change do you observe on red litmus paper in acidic and base solution, यानी आप क्या चेंज देखेंगे अगर हम लोग रेड लिटमस पे एसिडिक या बेस कोई चीज़ डालते हैं तो उसमें क्या चेंजेस आता है। तो जैसा कि मैं आपको बता चुकी हूँ, अगर हम उस पर रेड लिटमस पे एसिडिक कोई चीज़ डालते हैं तो उसमें कोई भी चेंज नहीं आता है, लेकिन अगर हम लोग बेस डालते हैं तो वो रेड लिटमस जो है कैसा हो जाता है, ब्लू कलर का हो जाता है। चलिए देखते हैं इसको इंग्लिश में हम कैसे लिखेंगे।
इसका पहले पॉइंट में आप यहाँ लिखेंगे when red litmus is added to acidic solution is no change, यानी अगर हम उसको एसिडिक सॉल्यूशन में डालेंगे तो कोई भी चेंज हमें नहीं दिखेगा, ठीक है। लेकिन इसका सेकंड पॉइंट जो आपसे पूछा गया बेस वाला, उसको देखते हैं। आप इसका आंसर लिखेंगे when red litmus is added to base solution it turn blue, यानी कि अगर हम कोई लिटमस पेपर में बेसिक सॉल्यूशन मिलाते हैं तो वो ब्लू कलर का टर्न हो जाता है, ठीक है। तो इस तरह से आप दोनों पॉइंट लिख लेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं।
आपका लास्ट क्वेश्चन लिखा है the three main gases that causes acidic rain are, यानी तीन मेन ऐसी गैसें हैं जो एसिड रेन को बढ़ाने में, एसिड रेन को बुलाने में बहुत ज़्यादा मददगार साबित होती हैं। तो कौन कौन सी हैं, एक दो तीन, तीनों की स्पेस दी गई। चलिए इसका आंसर देख लेते हैं हम लोग।
अब इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे carbon dioxide, sulphur dioxide and nitrogen dioxide, ठीक है। ये तीन ऐसी गैसें हैं जो एसिडिक रेन के लिए बहुत ज़्यादा उत्तरदायित्व हैं, ठीक है। इनका आंसर लिख लेंगे। चलिए तो आज की worksheet को यहीं खत्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतनी ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.